Welcome to my cg exam. आज हम लोग 19 सितंबर के करंट अफेयर को पढ़ेंगे। ये 5 बजे का शो है, डेली आपको 5 बजे करंट अफेयर मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आप चैनल पे नए हैं तो उसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। ये हमारा इंस्टाग्राम पेज है, आप इसे फॉलो कर सकते हैं। तो पहला, आज का पहला करंट अफेयर का जो टॉपिक है, 20वें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल पुरस्कार आईफा के होस्ट कंट्री निम्न में से कौन सा है? तो चलिए इसका आंसर मैं आपको बता देता हूँ। 20वें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म, फिल्म पुरस्कार आईफा के होस्ट कंट्री जो है वो भारत है। तो अंतर्राष्ट्रीय भारतीय फिल्म अकादमी पुरस्कार के इतिहास में पहली बार इसे भारत में आयोजित किया जा रहा है। इस जो आईफा अवार्ड है उसका ये 20वां संस्करण है और 20वें संस्करण में पहली बार, मतलब अभी तक जो भी आईफा का अवार्ड हुआ है उसका होस्ट जो कंट्री था वो भारत नहीं था, भारत को छोड़ के कुछ और हुआ करता था। जैसे मैं आपको स्क्रीन में दिखाता हूँ, ये 20वां जो है इसका होस्ट कंट्री कौन सा है? इंडिया है। और होस्ट सिटी कौन सा है? मुंबई है। उन्नीसवां जो आईफा अवार्ड हुआ था वो थाईलैंड के बैंकॉक में हुआ था। थाईलैंड की जो कैपिटल है बैंकॉक, वहाँ हुआ था। उसी तरह से अट्ठारहवां जो हुआ था यूनाइटेड स्टेट, स्टेट में हुआ था। सत्रहवां जो हुआ था स्पेन में हुआ था, ठीक है। सोलहवां जो हुआ था मलेशिया में हुआ था। तो ये भारत, ये आईफा के इतिहास में ऐसा पहली बार हो रहा है कि इसका जो आयोजन है वो कहाँ किया जा रहा है? मुंबई में, या फिर मैं बोलूँ भारत में पहली बार किया जा रहा है। इसे आप याद रखिएगा। जब उन्नीसवां आईफा अवार्ड था उसमें तुम्हारी सुलू, और अट्ठारहवां जो आईफा अवार्ड था उसमें नीरजा, और जो सत्रहवां था उसमें बजरंगी भाईजान, इन फिल्म मूवीज को टॉप का अवार्ड दिया गया था। तो आपको ये याद रखना है, आईफा का फुल फॉर्म क्या हो जाएगा? भारतीय फिल्म अकादमी पुरस्कार। ये आपको याद रखना है। और इसका जो 20वां संस्करण अभी होने वाला है वो भारत में आयोजित किया जाएगा, ये आपको याद रखना है। इसका जो इंग्लिश में नाम है आईफा, इसका फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल इंडियन फिल्म एकेडमी। दूसरा है आज का जो दूसरा क्वेश्चन है, अभी हाल ही में निम्न में से कौन विदेश में किसी भारतीय मिशन में तैनात होने वाली भारत की पहली महिला सैन्य राजनयिका बन गई है? तो चलिए मैं इसका आंसर बता दे रहा हूं। इसका सही आंसर है अंजलि सिंह। विंग कमांडर अंजलि सिंह को रूस में भारतीय दूतावास में डिप्टी एयर अटैच के पद पर नियुक्त किया गया है। उन्हें यह नियुक्ति 10 सितंबर को दी गई थी। विंग कमांडर अंजलि भारतीय सैन्य बलों की पहली महिला अधिकारी है जिन्हें विदेश में किसी भारतीय अभियान में सैन्य राजनयिक के तौर पर नियुक्त किया गया है। ये नाम आपको याद रखना है, अंजलि सिंह। क्वेश्चन बनेगा यहाँ से। जो अंजलि सिंह है जो मिग नाइनटी ट्वेंटी नाइन लड़ाकू विमान से प्रशिक्षित है, वो मिग ट्वेंटी नाइन लड़ाकू विमान से भी प्रशिक्षित है। एयर अटैच का मतलब क्या होता है? एयर अटैच एक वायुसेना अधिकारी होता है जो राजनयिक मिशनों का हिस्सा होता है। तो आपको इस क्वेश्चन से ये सब याद रखना है।
अगला क्वेश्चन जो है आज का, अभी हाल ही में सिंगापुर, थाईलैंड और भारत के बीच त्रिपक्षीय सैन्य अभ्यास शुरू हुआ है। यह अभ्यास कहाँ पर आयोजित किया जा रहा है? हम लोग जब से ये पढ़ रहे हैं करंट अफेयर, उसमें ये करीब मुझे याद आ रहा है कि ये पांचवें नंबर का सैन्य अभ्यास है। अभी हाल ही में बहुत सारे सैन्य अभ्यास हुए हैं, आपको उन सबको याद रखना है। इस मंथ के एंड में मैं एक वीडियो बना दूंगा जिसमें हम पूरे जो सैन्य अभ्यास है उसको एक साथ मैं लिस्ट कर दूंगा। तो चलिए मैं इस क्वेश्चन का आंसर बता देता हूँ कि सिंगापुर, थाईलैंड और भारत के बीच जो सैन्य अभ्यास हो रहा है वो अंडमान निकोबार द्वीप समूह में आयोजित किया जा रहा है। इन, ठीक है, तो ये जो सैन्य अभ्यास है वो Port Blair of Port Blair में किया जा रहा है। तो अभी किन दो तीन तीन देशों के बीच हो रहा है, तो सिंगापुर, थाईलैंड और भारत। तो हमको ये जो कूट है इसको पहले याद रखना पड़ेगा। R S N, R S N का मतलब है Republic of Singapore navy, R S N का मतलब है। आर टी एन का जो मतलब है उसका मतलब है रॉयल थाईलैंड नेवी, और I N का मतलब है इंडियन नेवी। ये तीनों नेवी मिलके नेवल एक्सरसाइज कर रहे हैं, युद्ध का त्रिपक्षीय अभ्यास कर रहे हैं। पांच दिवसीय इस अभ्यास का उद्देश्य जो है वो सिंगापुर, थाईलैंड और भारत के बीच समुद्री संबंधों को मजबूत करना है। तो ये जो सैन्य अभ्यास है एग्जाम में क्वेश्चन बन जाता है, आपको याद रखना है। अगला जो है, अभी हाल ही में भारतीय नौसेना और किस देश के किस देश की शाही नौसेना के बीच द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास समुद्र लक्ष्मण में भाग लिया था। भारत ने कौन से देश के साथ सैन्य अभ्यास में, जिसका नाम था समुद्र लक्ष्मण, में भाग लिया था? तो चलिए मैं इसका आंसर आपको बता देता हूँ। उसका सही आंसर है मलेशिया। भारत ने अभी हाल ही में जो समुद्र लक्ष्मण क्या था, नौसेना अभ्यास था, जिसमें भारत ने मलेशिया और भारत के बीच यह अभ्यास संपन्न हुआ है। तो समुद्र लक्ष्मण के बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं। 12 से 15 सितंबर 2019 के बीच भारतीय नौसेना और मलेशिया की शाही नौसेना ने द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास, जिसका नाम है समुद्र लक्ष्मण, नाम याद रखिए एग्जाम में क्वेश्चन बनता है, में भाग लिया। इस अभ्यास का आयोजन दो चरणों में किया गया। पहला चरण था बंदरगाह चरण और दूसरा चरण था समुद्री चरण। तो बंदरगाह चरण में पेशेवर बातचीत, आधिकारिक वार्ता, सामाजिक कार्यक्रम और विभिन्न खेल गतिविधियों आयोजित करने का कार्यक्रम था। और जो दूसरा चरण था समुद्री चरण, इस चरण में सभी के लिए समुद्री समुद्रों को शांतिपूर्ण और सुरक्षित बनाने के लिए दोनों नौसेनाओं के बीच अंतर सक्रियता बढ़ाने और अपने कौशल का विकास करने जैसे कार्यक्रम शामिल थे। तो इससे जो युद्धाभ्यास में था उसमें भारत की तरफ से दो जहाजें आईएनएस सह्याद्री और आईएनएस किल्टन ने भाग लिया था। ये दो नाम आपको और याद रखना है, सीजीएल के लिए इंपॉर्टेंट है। सीजीएल, एसएससी सीजीएल में ये दो जहाजों का नाम भी पूछा जा सकता है। मैंने उस दिन बताया था आपको करंट अफेयर का जो इंपॉर्टेंस होता है, जो भी करंट में चल रहा है वही क्वेश्चन आपके कंपटीशन एग्जाम में भी बनते हैं।
अगला जो क्वेश्चन है, International Indian Film Festival of Boston में द, द में फिल्म द लास्ट कलर के लिए किसे बेस्ट एक्ट्रेस का पुरस्कार मिला है? ऑप्शन आपके सामने है, चलिए मैं इसका आंसर बता दूं। International Indian Film Festival of Boston में द फिल्म का नाम क्या था? द लास्ट कलर के लिए बेस्ट एक्ट्रेस का जो अवार्ड मिला है वो है नीना गुप्ता। इनका नाम आपको याद रखना है, ठीक है। तो द लास्ट कलर के निर्देशक कौन थे? शेफ विकास खन्ना की यह पहली फिल्म थी। उन्होंने इस, इस फिल्म में क्या है, जो विधवाओं से जुड़े जो भी टैबू है उन पर यह आधारित मूवी थी। तो नीना गुप्ता जो है वो हिंदी फिल्म की एक अभिनेत्री है, टीवी कलाकार है, फिल्म डायरेक्टर तथा प्रोड्यूसर है। उन्हें 1990 में फिल्म वाव छोकरी के लिए बेस्ट सपोर्टिंग अभिनेत्री का फिल्म फेयर पुरस्कार भी मिला था। तो ये आपके सामने दिखाई दे रहा है स्क्रीन में नीना गुप्ता जी। अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में स्वच्छ कोयला अनुसंधान व विकास के लिए एक राष्ट्रीय केंद्र का उद्घाटन निम्नलिखित में से किस संस्थान पर किया गया है? ये आपको याद रखना है, स्वच्छ कोयला अनुसंधान व विकास के लिए एक राष्ट्रीय केंद्र। तो मैं इसका आंसर को बता देता हूं, इसका सही आंसर है आईआईएससी बेंगलुरु, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। अभी हाल ही में केंद्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने बेंगलुरु के भारतीय विज्ञान संस्थान इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस में राष्ट्रीय स्वच्छ कोयला अनुसंधान एवं विकास केंद्र का उद्घाटन किया है। ये आपको याद रखना है, एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से बनेगा, बिल्कुल बनेगा। आई आई एस अभी बहुत ज्यादा चर्चे में भी रहा है, तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन बन ही जाएगा। तो इसका उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य है भारतीय विज्ञान संस्थान में स्वच्छ कोयले पर बड़े पैमाने पर शोध किया जा रहा है, जो आने वाले समय में देश के लिए बहुत फायदेमंद होगा। देश में स्वच्छ कोयला उत्पादित किया जाना इसलिए जरूरी है ताकि इससे होने वाले प्रदूषण और अपशिष्ट और अन्य समस्याओं से निपटा जा सके। दूरदर्शन की स्थापना हाल ही में कितने वर्ष पूरे हो गए हैं? दूरदर्शन को स्थापना हुए हाल ही में कितने वर्ष पूरे हो गए हैं, ये आपको बताना है। तो चलिए मैं इसका आंसर आपको बता देता हूं। इसका जो सही आंसर है वो है 60 वर्ष। अभी हाल ही में दूरदर्शन को 15 सितंबर 2019 को दूरदर्शन की स्थापना के 60 वर्ष पूरे हो गए हैं, ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो हमारे केंद्रीय सूचना और प्रसारण प्रसारण मंत्री कौन है? इनका नाम भी आप याद रखिए, प्रकाश जावड़ेकर, इनको आपको याद रखना है। अभी हाल ही में निम्न में से किसे डॉक्टर कलाम स्मृति अंतर्राष्ट्रीय उत्कृष्टता पुरस्कार 2019 से सम्मानित किया गया? ठीक है, ये आप याद रखिए, ये अभी हाल ही में शेख हसीना को ये सम्मान से सम्मानित किया गया। सम्मान का नाम क्या है? डॉक्टर कलाम स्मृति अंतर्राष्ट्रीय उत्कृष्टता पुरस्कार।
बांग्लादेश के पीएम, ये शेख हसीना कहाँ की प्रधानमंत्री है? बांग्लादेश की प्रधानमंत्री है। उन्हें 16 सितंबर 2019 को ढाका में कलाम स्मृति अंतर्राष्ट्रीय उत्कृष्टता पुरस्कार से सम्मानित किया गया। यह पुरस्कार भारत के पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की स्मृति में स्थापित किया गया है। पुरस्कार प्रशस्ति पत्र में तनाव, संघर्षों और आतंकवाद से मुक्त एक शांतिपूर्ण समृद्ध दक्षिण एशिया में अपने दृष्टिकोण के लिए प्रधानमंत्री हसीना को की सराहना की गई है। तो ये पुरस्कार आपको नाम याद रखना है, प्रधान बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना को मिला है। अगला क्वेश्चन है, किस सरकारी विभाग ने एक पोषण जागरूकता मुहिम शुरू की है जिसके तहत गुजरात के आणंद जिले में करीब 5000 स्कूली बच्चों को इस सप्ताह निःशुल्क दूध मुहैया कराया जाएगा? तो चलिए इसका आंसर मैं आपको बता देता हूं। इसका सही आंसर है राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड। ठीक है, ये आप याद रखिए। अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही भारत और स्लोवेनिया के बीच द्विपक्षीय संबंधों को बढ़ावा देने हेतु कितने समझौतों पर हस्ताक्षर किए गए हैं? तो इसका सही आंसर है सात। भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद और स्लोवेनिया के राष्ट्रपति बोरुत पाहोर ने दोनों देशों के लोगों के बीच आपसी संपर्क तथा सांस्कृतिक संबंधों पर विचार व्यक्त किया है और इस समझौते के लिए उन्होंने सात समझौतों पर हस्ताक्षर भी किए हैं। ये आपको याद रखना है। यूनेस्को ने वर्ष 2019 के लिए निम्न में से किस जगह को विश्व पुस्तक राजधानी नगर घोषित किया है? ये आपको आंसर मैं बता देता हूं। यूनेस्को ने 2019 के लिए निम्न में से किस जगह को विश्व पुस्तक की राजधानी नगर घोषित किया है? तो ये जो जगह है वो है शारजाह। आपको याद रखना है कि यूनेस्को ने विश्व पुस्तक की राजधानी शारजाह को घोषित किया है। मैं आपको कुछ फैक्ट्स बता दूं इससे रिलेटेड। अड़तीसवें शारजाह अंतर्राष्ट्रीय पुस्तक मेले का आयोजन 30 अक्टूबर से 9 नवंबर तक आयोजित किया जाएगा। यहाँ पर शारजाह में अंतर्राष्ट्रीय पुस्तक मेले का आयोजन किया जाएगा, जिसमें विश्व भर के लेखक, प्रकाशक, बुद्धिजीवी और कलाकार अपने अनुभव और विशेषज्ञता साझा करेंगे। शारजाह में पुस्तकों और पठन पाठन को बढ़ावा देने के लिए निरंतर प्रयासों की मान्यता के तौर पर यूनेस्को ने वर्ष 2019 के लिए शारजाह को विश्व पुस्तक राजधानी नगर घोषित किया है। इस बार का इस बार के पुस्तक मेले का सूत्र वाक्य क्या है? मुक्त पुस्तक, मुक्त मस्तिष्क। शारजाह पुस्तक प्राधिकरण के अध्यक्ष अहमद बिन रक्कड़ अल अमेरी ने बताया कि इस बार का पुस्तक मेला असाधारण होगा। तो ये याद रखिए कि यूनेस्को ने जो विश्व पुस्तक की राजधानी घोषित किया है, वो क्या है? शारजाह। आगे बढ़ते हैं। अभी हाल ही में अभ्यास टेंसर ने 2019 हुआ, इसका आयोजन कहाँ किया जा रहा है? तो चलिए इसका आंसर मैं आपको बता देता हूं। ये जो युद्धाभ्यास है ये रूस में आयोजित किया जा रहा है। तो रूस के केंद्रीय सैन्य जिले ओरेनबर्ग के पास डोगन रेंज में अभ्यास T S E N T R 2019 का उद्घाटन समारोह किया गया था। इसका उद्देश्य जो है अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद के खतरे का मुकाबला करना। इस समारोह में भाग लेने वाले सभी देशों के 2500 कर्मियों और 500 वाहनों ने भाग लिया। भारत, पाकिस्तान और चीन के साथ के सेना भी इस अभ्यास में हिस्सा ले रहे हैं। ये जो अभ्यास है वो कहाँ हो रहा है? रूस में हो रहा है। इसमें भारत, चीन, पाकिस्तान भी भाग ले रहे हैं, ये आपको याद रखना है। अभी हाल ही में पहली महिला मैराथन का आयोजन कहाँ पर किया गया है? पहली महिला मैराथन का आयोजन, तो चलिए मैं इसका आंसर आपको बता देता हूं। इसका सही आंसर है नई उधमपुर, सॉरी उधमपुर। एक अभिनव पहल में 15 सितंबर 2019 को उधमपुर जिले में नशे के संबंध में सामाजिक संदेश फैलाने के उद्देश्य से एक महिला मैराथन का आयोजन किया गया है। मैराथन में विभिन्न आयु वर्गों के प्रतिभागियों ने भाग लिया। पहली बार विशेष रूप से लड़कियां और महिलाओं के लिए मैराथन का आयोजन किया गया है। यह ड्रग जागरूकता की थीम पर आधारित है। ड्रग जागरूकता की थीम पर आधारित है। अभी हाल ही में निम्न में से किसने अंडर 19 एशिया कप का खिताब जीता है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनने वाला है करंट में ये। तो चलिए मैं इसका आंसर बता देता हूं। भारत ने, भारत ने लगातार दूसरी बार अंडर 19 एशिया कप का खिताब जीता है। ठीक है, किसको, कौन सी टीम को हराया है? बांग्लादेश को हराया है, ये आपको याद रखना है। भारतीय अंडर 19 क्रिकेट टीम के लगातार दूसरी बार एशिया कप जीता है। श्रीलंका में ये आयोजित मैच में उन्होंने बांग्लादेश की टीम को हराया है। कहाँ मैच चल रहा था? श्रीलंका के कोलंबो में। भारत के कप्तान कौन थे? तो ध्रुव जुरेल, ये भारत के कप्तान थे। और इधर मैन ऑफ द मैच किस कौन बने? अथर्व अंकोलेकर, ये मैन ऑफ द मैच बने हैं। ये आपको यहां से इतना चीज याद रखना है। तो आज हमने 19 सितंबर के बहुत ही इंपॉर्टेंट करंट अफेयर को देखा, जिसमें स्पोर्ट्स से भी क्वेश्चन था और मिलिट्री एक्सरसाइज से भी क्वेश्चन था, जो कि करंट अफेयर में क्वेश्चन बन जाता है। और इसका पीडीएफ आप हमारे telegram में जाके डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं। ये हमारा telegram चैनल है, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। डिस्क्रिप्शन में जाइए और आप इसका पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए। Thank you.